क्या आपको चिडियों का शौक है? मुझे तो है मैं जिस देश में रहती हूँ वहाँ कई तरह की चिडियां आती है वह भी रंग भी रंगी आज मैं आपको कुछ ऐसे फूलों के बारे में बताऊंगी जिससे आप चिडियों को अपने गार्डन में भी बुला सकते हैं क्या आप जानते हैं कि हमिंग बर्ड ज्यादा पराग या नेक्टर वाले फूलों को ही पसंद करते हैं आप तोर पे इन्हें ट्यूब शेपट फूल पसंद आते हैं जिससे रस चूसना उन्हें आसान जान पड़ता है अच्छी मीठी खुश्बू भी इन्हें आकर्शित करती है अगर आप अपने यहां हमिंग बर्ड देखना चाहते हैं तो इन्हें आकर्शित करने वाले फूलों के पौधे लगाएं जैसे गुलाब की फूल भी चिडियों को खूब आकर्शित करते हैं गुलाब पिरेनियल प्लांट है यह आपको आपके साथ सालों साल रहेगा यह कटिंग से लगता है और इसे लगाना भी बहुत ही आसान है पर गुलाब की हाइब्रिट किस्म नहीं देशी या क्लाइमबर वाले रोस लगाईए जिन में मीठी खुशबू होती है और रस भी मीटा होता है प्लाइमबर रोस में आपको काफी सारी वेरियेशन्स मिल जाएंगे हर कलर में यह मिल जाता है और इससे पक्षी काफी अट्रैक्ट होते हैं जीनिया, जीनिया के फूल गर्मियों में खिलते हैं जन्वरी में इनके बीच लगा लिये जाते हैं यह फूल के मकरंद या रस चूसने के लिए हमिंगबर खूब आती है जीनिया के बौद है बैलकनी या खुले आंगर में रखिए जिससे चिडिया बे रोक टोक से आ सके लक्षपर या मकोटी के फूल तो सब को आकरशित करते हैं हमिंगबर भी अपवाद नहीं है इन फूलों का रग आमतोर से नीला होता है जो ट्यूब शेपेड और लंबी रंडियों पर होते हैं दग्यानिक नाम इनका डॉल्फीनियम है भारत में ये जून से सेप्टम्बर तक ज्यादा खिलते हैं यानि बर्साथ और फिर सर्दियां भी इन्हें भाती है कोरल बिल्स ये भी हमिंगबर्ड या फूल चूसने चिडियों को खूब आकरशित करते हैं पर ये भारत में सिर्फ जाड़ों में खिलते हैं ज्यादा गर्मी ये फूल नहीं जेल पाते हलांकी ये पिरेनियल यानि बफू वाजिक पौधे होते हैं जो अनुकुल मौसम में पत्तों और फूलों से भर जाता है हर साल आपको नया पौधा नहीं लगाना होता सनफ्लावर या सूरद मुखी इन पर ना सिर्फ हमिंग बर्ड बलकि गुराईया या स्पैरो जो एक्स्टिंक्ट होने की कागार पर है वो भी आती है सूरद मुखी के बीच तेल से भरे होते हैं जो काफी पौस्टिक होते हैं और गुराईया उसे खाना बहुत पसंद करती है फूलों का रस हमिंगवर्ट पसंद करती है भारत में ये गर्मियों के फूल है पर पश्यमी देशों में सूरज मुखी वसन के फूल हो जाते है पेंटास के बहतरीन फूल कई रंगों के होते हैं जैसे लाल, गुलाबी, सफेद, आदी ये फूल गुच्छे में खिलते है छोटे मगर ट्यूब शेपेट फूल रस से भरे होते है ये अफरिकी मूल के फूल है पर भारती गर्मियों को सुकून भरा बनाते है जब हमिंगवर्ट को सालों भर बुलाना है तो हमें 12 महिने कुछ न कुछ तो इनके लिए लगाना ही होगा पिटूनिया, गर्मी बरसात के अलावा जाडों का भी खयाल रखना होगा तो पिटूनिया उसके लिए हाजिर है पिटूनिया या संध्या मालती के बड़े आकार के ट्यूब शेपेट फूल हमिंग बर्ट को परियाप मात्रा में खाना उपलब कराते हैं भारत में या बेसिकली जाडों का फूल है जिसकी फ्लावरी एप्रिल में तक खतम हो जाती है हिबीसकस को अड़फुल, गुड़हल, जावा कुसम आदी कई नामों से जाना जाता है इनकी कई वराइटी भी होती है और हर वराइटी में आप इनमें बीच में बड़ा पीले मकसन से भरा हुआ फिलमेंट देख सकते हैं ये हमिंग बर्ट को भी दूर से नजर आ जाते हैं और वो पूरे दिन इन पर मंडराते रहते हैं तो फ्रेंड्स अगर आप भी हमिंग बर्ट को अपने गार्डन में बुलाना चाहते हैं तो इन सारे फूलों को अपने घर में जरूर लगाए और वीडियो पसंद आई तो उसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट तो जरूर करें जरूर को अपने जरूर करें